Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। आज एक और बहुत महत्वपूर्ण सेशन के साथ हम आपके सामने मौजूद हैं, जो स्वतंत्रता आंदोलन और उसमें गांधी जी की भूमिका, सविनय अवज्ञा आंदोलन और उसके बाद जो ये महत्वपूर्ण चैप्टर हमने किया है, इसके बाद अब हम उसके कुछ इंपॉर्टेंट NCERT Solutions करेंगे और इन NCERT Solutions के थ्रू हम एक बार फिर उस चैप्टर को ठीक से समझने की कोशिश करेंगे और जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत जरूरी है कि उन एनसीईआरटी क्वेश्चंस का डिस्कशन जरूर किया जाए। मैंने पहले बताया था कि केवल चैप्टर ही नहीं, इसके एनसीईआरटी, इसके इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सब कुछ हम करेंगे। तो इसी क्रम में आज हम ये करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर। पर उससे पहले स्टूडेंट्स, Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कक्षा छह से बारहवीं तक के लिए आपके लिए बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा लेकर आई है। आप किसी स्टेट बोर्ड से हो, CBSE बोर्ड से हो, किसी भी कक्षा के विद्यार्थी हो, कोई भी विषय पढ़ना चाह रहे हैं, Magnet Brains Hindi के कमाल की टीम है, इससे जुड़ जाइए मुफ्त में बिना किसी पैकेज के परचेज किए। ध्यान से सुनिएगा, यानी एक या दो चैप्टर के बाद आपको कोई पैकेज परचेज नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, बिल्कुल निःशुल्क रूप से आप Magnet Brains Hindi पर अपनी पूरी की पूरी पढ़ाई जारी कर सकते हैं। ठीक है, तो फटाफट इस चैप्टर चैनल के साथ जुड़ जाइए, अपने चैप्टर्स के आ, की पढ़ाई को आगे बढ़ाइए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए और जुड़े रहिए Magnet Brains Hindi के साथ। सारे की सारी समस्याएं आपकी हम यहाँ पर हल करेंगे आपकी परीक्षा के लिए बिल्कुल निःशुल्क। ठीक है, तो आइए इसी गुड इंफॉर्मेशन के साथ स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट चैप्टर। और चैप्टर तो हमने कर लिया है, एनसीईआरटी सॉल्यूशन बेसिकली हम इसका करेंगे कि Mahatma Gandhi और राष्ट्रीय आंदोलन, सविनय अवज्ञा और उसके आगे। ठीक है, तो आ, हमने पहले भी इस चैप्टर में देखा है कि Mahatma Gandhi का कितना महत्वपूर्ण रोल रहा, जो आ, कांग्रेस का सेकेंड फेज शुरू हुआ, यानी कि नरम गरम दल के उठापटक के बीच में जब असली राष्ट्रीय आंदोलन शुरू हुआ तो उसमें Mahatma Gandhi की क्या भूमिका रही, कैसे पहले तो जो है नॉन कॉपरेशन यानी असहयोग आंदोलन चला, बाद में सविनय अवज्ञा और उसका अपग्रेडेड वर्जन हुआ और उसके आगे क्या क्या हुआ, ये सारी चीजें हमने महत्वपूर्ण देखी थी। ठीक है, तो आइए अब इंपॉर्टेंट इसमें आगे कुछ चीजें और देखते हैं जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब पहला प्रश्न जो है कि दो प्रमुख नेताओं के नाम लिखिए जिन्होंने विभिन्न देशों के राष्ट्र निर्माण में प्रमुख भूमिका निभाई। ठीक है, अब यहां पर दो लीडर्स का आपको नाम बताना है, ऐसे किसी भी दो लीडर्स का जिन्होंने अपने देश में एक तरह से मोमेंट खड़ा किया और मोमेंट के बाद उस लड़ाई के बाद अपनी देश में आ, एक तरह से आजाद करवाने में भूमिका निभाई और उसमें लोकतंत्र की भी स्थापना हुई। तो एक तो अमेरिका के जॉर्ज वाशिंगटन, ठीक है, दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र किसको कहा जाता है? दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र। हालांकि स्टूडेंट्स देखिए, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि अगर आप भारतीय इतिहास को देखें और प्राचीन काल में जाएं तो भारत से पुराना कोई लोकतंत्र इस दुनिया में है नहीं। लेकिन आधुनिक काल की बात हो जा रही है और जो स्थितियां बनी थी जब वहां पे तानाशाही या एक आप कह सकते हैं कि एक राष्ट्र के रूप में लोकतंत्र की भावना अगर आप देखना चाहें और स्टेब्लिश्ड नॉर्म जो अब तक चला आ रहा है, तो वो इस हिसाब से वो अमेरिका की बात की जाती है। और 1786 के आसपास, यानी 1780 का दशक था ना, 1780 का दशक, इस दशक में क्या हुआ, अमेरिका ने अपनी लड़ाई लड़ी और वो एक देश के रूप में स्थापित हुए और वहां पर जॉर्ज वाशिंगटन, ये क्या थे, ये प्रमुख नेता थे जैसे Mahatma Gandhi थे, और बाद में वो राष्ट्रपति भी वहां हुए। तो जॉर्ज वाशिंगटन जो है ये सबसे महत्वपूर्ण नेता थे अमेरिका में, और उसके बाद ये भूमिका भारत में निभाई Mahatma Gandhi ने। हालांकि Mahatma Gandhi ने किसी पद पर वो आसीन नहीं हुए, कोई उनको कोई राजनीतिक पद इन्होंने धारण नहीं किया, उनकी मृत्यु भी हो गई संविधान बनते बनते। लेकिन ये दो दो नेता हैं, इसका सही जवाब ये हो जाएगा, अमेरिका में जॉर्ज वाशिंगटन, भारत में Mahatma Gandhi. ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण बात है। इसी क्रम में अगर आप किसी और नेता को देखना चाहें तो आप दक्षिण अफ्रीका में नेल्सन मंडेला का भी नाम ले सकते हैं, उन्होंने भी वहां पर अपने यहाँ लोकतंत्र की स्थापना में बहुत प्रमुख भूमिका निभाई थी। ठीक है, राष्ट्र निर्माण की बात करें तो आंग सान सूकी का भी नाम आता है म्यांमार के लिए। तो इस तरह के कई नेता आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये महत्वपूर्ण, इसके दो जवाब है जो आपको एग्जाम में ध्यान रखना है। तो एक तो अमेरिका दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र है और भारत क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र। ठीक, ये महत्वपूर्ण बात है। भारत इंडिया लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है और अमेरिका दुनिया का सबसे पुराना डेमोक्रेसी है। चलिए आगे देखते हैं। एक प्रश्न है कि दो प्रमुख नेताओं के नाम लिखिए। हाँ, ये तो प्रश्न हमने अभी किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लाल बाल पाल कौन थे? तो लाल बाल पाल ये प्रमुख, ये एक तिकड़ी थी, एक बहुत महत्वपूर्ण नेताओं का समूह था जिनको गरम दल के नेता के नाम से हम जानते थे। गरम दल के नेता, कहां गरम दल के नेता? कांग्रेस में। जो थोड़ा सा क्या थे देखते हैं, ये आरंभिक उग्र राष्ट्रवादी नेता थे जिन्होंने अखिल भारतीय स्तर पर राष्ट्रवादी आंदोलन चलाया। अब देखिए ये आप कह सकते हैं कि जो लाल बाल पाल थे, यानी कि बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल, ये तीन महत्वपूर्ण, इसमें देखिए यहाँ पे आपको मिल भी जाएगा डिटेल में। लाल यानी लाला लाजपत राय, बाल यानी बाल गंगाधर तिलक, पाल यानी बिपिन चंद्र पाल। ये तीन ऐसे लोग थे जो थोड़े एग्रेसिव नेता थे। देखिए कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई, हमने डिटेल में देखा था। उसके बाद उसमें जो दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, बदरुद्दीन तैयब जी, इस तरह के नेता थे जो थोड़े से गर्म नहीं नरम मिजाज के थे, जिनका यह मानना था कि एक संवैधानिक तरीके से या एक लोकतांत्रिक तरीके से दबाव बनाया जाए किस पर, अंग्रेजी हुकूमत पर, और अपनी बातें मनवाई जाए। लेकिन उसमें कुछ ऐसे नेता भी शामिल हुए जो थोड़ा लगता था कि नहीं, इनको उग्रता होनी चाहिए, हमें अपना आंदोलन चलाना है तो थोड़ा एग्रेसिव होना चाहिए, ऐसे याचना नहीं करनी चाहिए, है ना। तो लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, इन तीनों का बड़ा ही बेहतरीन योगदान भारतीय इतिहास में है, जिसकी चर्चा हम बार बार करते हैं। ठीक है, लाला लाजपत राय ने साइमन कमीशन के खिलाफ जब आंदोलन किया तो लाठी लगने से उनकी मृत्यु भी हो गई थी। बाल गंगाधर तिलक जो बहुत दिनों तक इन्होंने जेल यातनाएं भी सही आजादी के लिए, और बाद में एनी बेसेंट के साथ मिलकर इन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी में भी काफी योगदान दिया।
और बिपिन चंद पाल भी बहुत महत्वपूर्ण क्रांतिकारी उग्र नेता थे। तो ये जो तीन तिकड़ी थी, लाल बाल पाल, इनका बहुत चर्चा आता है भारतीय इतिहास में। और ये गरम दिल के नेता के रूप में अगर आपकी चर्चा करनी हो, आपको कोई नाम बताना हो, तो आप लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद पाल का नाम ले सकते हैं। ठीक है, तो महत्वपूर्ण बात है, इसका आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांधी जी द्वारा भारत में किसानों और मजदूरों के लिए चलाए गए दो आंदोलन के नाम लिखिए। बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो गांधी जी ने पूरे देश में किसान, आप जब 1915 में गांधी का आगमन हुआ गांधी जी का, उसके बाद 1921 में असहयोग, 20 20 कह सकते हैं, 1920-21 असहयोग आंदोलन का पूरा माहौल चल रहा था। उस दो तीन साल के बीच में उनके जो राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, जिसकी मैंने चर्चा की थी, और गोपाल कृष्ण गोखले की ही सलाह पर Mahatma Gandhi ने पूरे देश का भ्रमण किया। इस भ्रमण के दौरान उन्होंने किसानों को के से संबंधित और इसके अलावा जो मजदूर हैं इनसे संबंधित कई समस्याएं देखी और उसको लेकर उन्होंने आंदोलन का भी एक रुख अख्तियार किया। उसी कड़ी में जो सबसे पहला आंदोलन उन्होंने शुरू किया वो चंपारण का सत्याग्रह 1917 में था। बिहार के एक बहुत प्रमुख ने, नेता थे, हमने चैप्टर में भी डिस्कस किया है, राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल। तो हुआ क्या कि 1916 में गांधी जी लखनऊ के अधिवेशन में गए थे, तो वहीं किनारे से धीरे से राजकुमार शुक्ल ने उनको बुलाया कि सुनिए भाई, हमारे यहाँ बड़ी दिक्कत है, आप चल के जरा साथ दीजिए। तो बिहार में ये जगह है चंपारण, यहां पर, ठीक है, तो चंपारण में गांधी जी गए और वहां नील किसानों के लिए उन्होंने आंदोलन किया। इसकी चर्चा हमने चैप्टर में भी डिस्कस की है। नील जो कपड़ों में पड़ता था उसकी खेती होती थी, जिससे किसानों को बहुत घाटा होता था, तीन कठिया सिस्टम जो था वो एक तो किसानों के लिए आंदोलन हुआ, दूसरा अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन एक साल बाद 1918 में हुआ। तो इससे उन्होंने वहां पर जो मिल मजदूर थे उनके बोनस और उनसे उनके सैलरी को लेकर यह आंदोलन था, जिसके लिए वो वहां पर बैठे और मांगे मानी भी गई। तो गांधी जी का प्रयास बेसिकली ये था कि समाज के हर एक सेक्शन, हर एक लोगों को, तबकों को आंदोलन से जोड़ा जाए। इसी क्रम में इन्होंने किसानों का भी आंदोलन देखा अहमदाबाद, और ये सारे के सारे सत्याग्रह थे, ठीक है, सत्याग्रह की ट्राइड एंड टेस्टिंग भी वहां पर चल रही थी। तो ये इसका महत्वपूर्ण उत्तर हो जाएगा, किसानों के लिए सत्या चंपारण और मजदूरों के लिए अहमदाबाद मिल आंदोलन। आगे देखते हैं, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में गांधी जी के भाषण का महत्व बताइए। अब देखिए 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना हुई, गांधी जी भी गए थे और वहां पर उन्होंने उस स्थापना के लिए बधाई और साधुवाद तो दिया, लेकिन जो बड़े बड़े तबके के लोग वहां बैठे थे उनको बड़े आड़े हाथों लिया, उनको बड़ी एक तरह से कमेंट या एक तरह से धिक्कारा भी कि उन्होंने कहा कि भाई आप लोग जब तक समाज के छोटे वर्गों को इसमें नहीं शामिल करेंगे, यहां पर बुलाया नहीं है, उनको बातचीत नहीं कर रहे हैं, पूछ नहीं रहे हैं, तो ये सारी चीजें कोई बहुत फायदा नहीं करेंगी। गांधी जी ने मजदूर गरीबों की ओर ध्यान न देने के कारण भारतीय विशिष्ट वर्ग को आड़े हाथों लिया। धनी और गरीब के बीच विषमता पर उन्होंने चिंता प्रकट की। उनके अनुसार देश की मुक्ति केवल किसानों के माध्यम से ही हो सकती है। तो उन्होंने बड़ा एक तरह से स्पष्ट संदेश दिया कि देखिए भाई, आप लोग किसानों, गरीबों, आप लोग बड़े बड़े, क्योंकि वहां पे क्या था, बहुत सारे बड़े बड़े लोगों ने काशी काशी हिंदू विश्वविद्यालय को बनाने के लिए बहुत चंदा दिया था, सारे बड़े लोग मौजूद थे। तो उन्होंने एक अच्छा मंच देखा कि यहाँ पे काफी बड़े बड़े लोग इकट्ठे हैं, यहीं पर कुछ सुनाया जाए। और उन्होंने उनको बोला कि भाई आप किसानों को, गरीबों को, इनके प्रति थोड़ा संवेदनशील बनिए, इनके प्रति थोड़ा ध्यान दीजिए, ताकि ये क्या कर सके, क्योंकि देश का जो उत्थान है, देश का जो विकास है, वो इनके बिना हो नहीं सकता। तो ये बड़ा एक महत्वपूर्ण चर्चा आती है, महत्वपूर्ण घटना की बात की जा रही है, तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रॉलेट एक्ट क्या है? अब देखिए ये सबसे प्रमुख एक घटना घटती है रॉलेट एक्ट, जिसके बाद से तो असहयोग का मामला ही बन जाता है। तो देखिए द्वितीय विश्व युद्ध 1918 के आसपास खत्म हुआ, अठारह उन्नीस आते आते, उन्नीस आते आते द्वितीय विश्व युद्ध जब खत्म हुआ तो भारत में भी कुछ कुछ तरह के विद्रोह पनप रहे थे, उसकी चर्चा हमने चैप्टर में भी की है। और अंग्रेजों को लग रहा था कि अब इसका दमन करना जरूरी है, इसलिए उन्होंने सर रॉलेट जो थे, रॉलेट के चूंकि इनके ही सदस्यता में, इनके ही हेड में, इनके ही अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी जिसने यह कानून बनाया था। तो स्वतंत्रता संग्राम को कमजोर करने के लिए रॉलेट द्वारा यह कानून बनाया गया। किसी भी व्यक्ति को बिना जांच किए कारावास में डाला जा सकता था, एक ऐसा यह कानून था। यह ऐसा कानून था जिसमें कहा गया कि आप किसी भी व्यक्ति को जो क्या कर सकते हैं, जो जो आंदोलन करे या विद्रोह करे उसको बिना, या न भी करे, उसको अगर पुलिस को मन कर दिया, उसको डालना है तो बिना जांच के आप जेल में डाल सकते हैं। और इसने बड़ा भयंकर रूप लिया। इसी के प्रतिकार में, विरोध में बहुत सारे आंदोलन हुए। जलियांवाला बाग जो कांड हुआ वो इसी के बाद हो गया और बहुत भयंकर एक तरह से त्रासदी देखी गई। तो रॉलेट एक्ट का बड़ा भारी विरोध हुआ। ये विरोध ये था कि बिना जांच के आप किसी को जेल में डाल सकते हैं, सीधी सी बात इसमें यह था, जिसका विरोध होना बहुत स्वाभाविक था। आगे देखते हैं, चरखा को राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में क्यों चुना गया। अब देखिए जब हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ रहे थे तब भी हमने उसके कारणों में एक कारण यह भी देखा था कि लोग बेरोजगार हो रहे थे, बेकार हो रहे थे, जो बाहर से चीजें बनकर भारत में आ रही थी उन चीजों पर हम क्या हो रहे थे, निर्भर हो रहे थे। तो जरूरत यह थी कि हम स्वावलंबी बने, हम अपने मशीनों के ना सही तो घर घर में चरखे चलें, जिससे हमारा जो हमारा रॉ मटेरियल हम खपा के उससे कपड़े बनाएं, उससे अपने पहनने के लिए चीजें बनाएं कि बाहरी चीजों की डिमांड कम हो जाए। तो सेल्फ डिपेंडेंस की जो बात थी वो चरखे में दिखाई दे रही थी। तो चरखा स्वावलंबिता और आत्मसम्मान का प्रतीक था कि भैया हम आपके आगे नहीं झुकेंगे, हम अंग्रेजी शासन के आगे, अंग्रेजी सामानों के आगे नहीं झुकेंगे, हम अपनी चीजें क्या कर सकते हैं, खुद बना सकते हैं, खुद उसकी व्यवस्था कर सकते हैं, अपने लिए खुद रोजगार का साधन बना सकते हैं। तो चरखा एक तो उसमें यह था, हजारों बेरोजगार गरीब को पूरक आमदनी प्रदान करने का साधन था। जी सीधी सी बात है कि जो बहुत सारे बेरोजगार थे जिनको समझ नहीं आ रहा था कि इंडस्ट्री नहीं है, फैक्ट्री नहीं है तो कहां काम करें, तो उनके लिए चरखा एक ऐसा साधन बन गया कि आप इसको चला के सूत काट के छोटे छोटे कपड़े बनाइए, अपने लिए भी पहनिए और एक्स्ट्रा होने पर उसको बेच भी सकते हैं। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण चरखा आया और जो राष्ट्रीय आंदोलन का प्रतीक भी बन गया, जिसको हमने देखा है। बाद में झंडे में भी, कांग्रेस के झंडे में भी इसको शामिल किया जाने लगा।
भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में कांग्रेस की लाहौर अधिवेशन का क्या महत्व है? बहुत महत्वपूर्ण अधिवेशन है। 1930 का जो लाहौर अधिवेशन था, जवाहरलाल नेहरू वहां से इमर्ज होकर बाहर आ रहे थे। कांग्रेस ने स्वराज के स्थान पर पूर्ण स्वराज को लक्ष्य बनाया, सबसे महत्वपूर्ण, ठीक है, पूर्ण स्वराज की मांग करेंगे, कंप्लीट फ्रीडम। कोई ये नहीं कि ठीक है ऊपर आप बने रहिए और नीचे हम अपने हिसाब से चलाएंगे, नहीं। पहले ऐसा था कि ठीक है डोमिनियन स्टेटस दे दीजिए कि ऊपर आप बने रहिए और नीचे हम अधिकार पूरा चलाएंगे, आप मेन हेड रहेंगे, बाकी हमारे हाथ में दे दीजिए। नहीं, अब ऐसा कुछ नहीं होगा, अब हमको पूर्ण स्वराज चाहिए। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया और जवाहरलाल नेहरू उस लाहौर अधिवेशन में अध्यक्षता भी कर रहे थे और उनके ही अध्यक्षता में यह डिसाइड किया गया कि अब भारत कंप्लीट फ्रीडम की मांग करेगा, पूर्ण स्वराज की मांग करेगा। भारत अब केवल डोमिनियन स्टेटस या अंग्रेजी हुकूमत के प्रति याचना की बात नहीं करेगा। और 26 जनवरी 1930 को झंडा फहराकर स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। यही रीजन है कि हमारा जो संविधान है वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया, लेकिन उसको लागू किया गया 26 जनवरी 1930 में। ठीक, ये महत्वपूर्ण बात है, बिल्कुल ध्यान रखेंगे आप। जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ था वो लागू हुआ 26 जनवरी 1930 को, क्योंकि हमने 26 जनवरी, सॉरी माफ करिए <laughs> 1930 ने 1950, ठीक है, 1950 को लागू हुआ, क्योंकि हमने 26 जनवरी 1930 को क्या किया था, 26 जनवरी 1930 को पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाया था। तो इस डेट के सिग्निफिकेंस को बनाए रखने के लिए 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ और उस दिन को हम क्या कहते हैं, गणतंत्र दिवस कहते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे क्वेश्चंस देखते हैं। 1931 के गांधी इरविन समझौते का उल्लेख लीजिए। देखिए क्रमशः क्वेश्चंस आगे बढ़ रहे हैं। तो गांधी इरविन समझौता क्या हुआ, वहां पर गोल गोल मेज सम्मेलन बुलाया गया अंग्रेजों द्वारा और उसमें भाग लेने के लिए चाह रहे थे कि गांधी जी भी पार्टिसिपेट करें, लेकिन गांधी जी तैयार नहीं हो रहे थे और वहां पे एक तरह से अपने आंदोलन को धीमा करने के लिए और उसमें शामिल होने के लिए जो लॉर्ड इरविन जो भारत में वायसराय थे, उन्होंने गांधी को बुलाया कि हम बात करते हैं। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया गया। ठीक है, इस समझौते से यह हुआ कि इरविन के सामने गांधी ने कहा ठीक है, जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हमारा चल रहा है, जो हम अवज्ञा कर रहे हैं, कानूनों को तोड़ रहे हैं, वो रोक देंगे। इरविन ने सभी अहिंसक कैदियों को रिहाई की बात मान ली और भारतीयों को नमक बनाने की छूट, नमक नमक यात्रा, दांडी यात्रा चल रही थी, नमक बनाने के कानून तोड़ा जा रहा था, तो भारतीयों को कहा गया कि ठीक है आप नमक बना सकते हैं। गांधी जी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए राजी हुए। तो तीन दो तीन प्रमुख घटनाएं हुई। एक, सविनय अवज्ञा आंदोलन रोक दिया गया। दो, अंग्रेजों ने कहा कि जो भी कैदी जो अहिंसक थे, जो हिंसा नहीं कर रहे थे, उनको हम रिहा कर देंगे। तीन, भारतीयों को कहा गया कि ठीक है अब नमक बनाने पर जो सरकार का एकाधिकार था, पहले सरकार ने अपने हाथों में ले रखा था कि नमक वही बनाएंगे और उस पर टैक्स लगाएंगे, उस एकाधिकार को हम रोकेंगे, आप भी बना सकते हैं। और चौथा, इसके बदले में गांधी ने कहा कि ठीक है, तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे और एकमात्र दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारत में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, गांधी जी ने भाग लिया। पहले और तीसरे में भाग नहीं लिया था, यह ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट। केवल गांधी ने एक ही गोलमेज सम्मेलन भाग लिया था, वो है द्वितीय। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अगेन इसको भी आप देखते रहेंगे।
अगला क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के प्रति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दृष्टिकोण क्या था? द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ उनतालीस, खत्म कब तक हुआ? चौवालीस पैंतालीस तक एक तरह से, ठीक है, उन्नीस सौ चौवालीस तक कह सकते हैं आप। तो अब गांधी और नेहरू दोनों ही हिटलर और नक्सलियों के कट्टर विरोधी थे। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध हो कहां रहा था? धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्रों के बीच में हो रहा था, ठीक है। तो जो एलाइड पावर थे और जो मित्र राष्ट्र, ये दो तरह के राष्ट्र थे। एक तरफ कौन थे? यूएसए, यूएसएसआर यानी कि अमेरिका, सोवियत रूस, ये एक तरफ थे, ठीक है, ब्रिटेन उस तरफ था। दूसरी तरफ कौन थे? जापान, इटली और जर्मनी, ये एक तरफ थे। अब हुआ ये कि जापान जर्मनी को हरा दिया सोवियत रूस और अमेरिका ने मिलकर, और जर्मनी में जो शासक था वो था हिटलर, जो कि क्या था, तानाशाही और नाजीवादी प्रवृत्ति का व्यक्ति था, जो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में विश्वास रखता नहीं था, और बहुत सारी यातनाएं, ज्यूज, ये सारी चीजें आप जानते हैं कि यहूदियों पर किस तरह के अत्याचार हुए। इस चीज का विरोध, क्योंकि हिंसा का सहारा वो ले रहा था, तो गांधी और नेहरू दोनों उस चीज के विरोधी थे, इसलिए इस, अच्छा ब्रिटेन अमेरिका सोवियत संघ के साथ था, तो क्योंकि गांधी हिटलर की नीतियां जो कि बहुत ही दमनकारी थी उसके विरोध थे, इसलिए द्वितीय विश्व युद्ध में वो आइडियोलॉजिकली ब्रिटेन की तरफ हो गए। ये बात ठीक है कि ब्रिटेन हमारा दुश्मन था, लेकिन क्योंकि ब्रिटेन हिटलर को लड़ाने हराने के लिए लड़ रहा था, तो गांधी ने उसका सहयोग कर दिया कि ठीक है हम आपके साथ रहेंगे। उन्होंने फैसला लिया कि अगर अंग्रेज युद्ध समाप्त होने के बाद भारत को स्वतंत्रता देने पर राजी हों तो कांग्रेस उनके युद्ध प्रयासों में सहायता दे सकती है। तो शुरू में यह कहा, हालांकि बाद में इस बात को छोड़ भी दिया गांधी और नेहरू ने। देखिए ध्यान से सुनिए बात को। पहले अंग्रेजों का समर्थन करने के लिए नेहरू और गांधी ने इसलिए हामी भरी कि भाई ठीक है, आप हिटलर के खिलाफ लड़ रहे हैं अमेरिका के साथ मिलकर, तो हम आपका सहयोग भारत की तरफ से कर सकते हैं, लेकिन आपको हमें स्वतंत्रता देनी होगी, नंबर एक। जब अंग्रेजों ने ऐसा नहीं किया और क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, तो गांधी ने स्पष्ट कहा कि भैया देखिए अब हम आपका कोई सहयोग नहीं करेंगे, अब करो या मरो, क्योंकि आप लड़ रहे हैं आ, बाकी देशों से इसलिए क्योंकि आप हमारे ऊपर हैं, आप हमको छोड़ के चले जाइए, तो इसलिए अगर आप हमको छोड़ के चले जाएंगे तो वैसे ही हम इंडिया पर कोई आक्रमण नहीं करेगा, क्योंकि अंग्रेज ये बोल रहे थे कि जापान की सीमा भारत पर आक्रमण करने वाली है, जापान की सेना, और अंग्रेज चूंकि यहां पर राजा थे, अंग्रेज यहां पे सरकार के रूप में थे, तो गांधी ने कहा आप सरकार छोड़ के चले जाइए, हमको चलाने दीजिए, जापान हमारे पास नहीं आएगा। तो एक तरह से बाद में ये जो नीति थी उसको बदल दिया। तो द्वितीय विश्व युद्ध के प्रति अगर भारतीय राष्ट्रीय का दृष्टिकोण देखें तो पहला दृष्टिकोण यह था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हिटलर के खिलाफ थी, जो द्वितीय विश्व युद्ध में था। दूसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कहा कि वो अंग्रेजों का साथ दे सकती है इस मुकाम पर, इस शर्त पे कि भारत को आजादी दे दी जाएगी, पर ऐसा हुआ नहीं। आगे देखते हैं किन कारणों से, अब थोड़ा संक्षेप में लिखना होगा, गांधी ने असहयोग आंदोलन को चलाया या आंदोलन क्यों स्थगित करना पड़ा, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट।
Non cooperation movement. देखिए जैसा कि ये नाम बताता है असहयोग आंदोलन, यानी सरकार के प्रति जो भी जनता का सहयोग है हम वो नहीं करेंगे, अब हम अपने हिसाब से चलेंगे। तो क्यों ये करना पड़ा? सबसे पहला कारण तो इसका रॉलेट कानून का विरोध। देखिए का, कारण तो अंग्रेजी व्यवस्था के खिलाफ हजारों थे जो अठारह सत्तावन के पहले से ही चले हुए आ रहे थे, लेकिन व्यापक एक विद्रोह जो अठारह सत्तावन में हुआ था उसके बाद अभी कोई आंदोलन या विद्रोह हो नहीं रहा था। हाँ, 1905 में बंगाल विभाजन के खिलाफ एक स्वदेशी आंदोलन चला था, लेकिन वो भी दबा दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा। तो अब फिर एक बार कई सारी चीजें इकट्ठा हो गई थी। सबसे पहला रॉलेट कानून के विरोध में, दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड जो अप्रैल 1919 में हो गया, ये बहुत ही खतरनाक हुआ। वहां पर कुछ लोग इकट्ठा होकर बैठे थे और उसमें गोली चल गई, जनरल डायर वाला। खिलाफत आंदोलन को समर्थन करने के लिए, खिलाफत आंदोलन क्या था? खिलाफत आंदोलन एक तरह से मुसलमान वर्गों का आंदोलन था, जिसकी चर्चा भी हमने की थी कि जो ओटोमन एम्पायर था तुर्की में, उस पर बहुत सारे प्रतिबंध और बहुत सारे उनके साथ गलत व्यवहार अंग्रेजों ने किए, उसको हटाया। तो उसके विरोध में खलीफा जो वहां होते थे, उस खलीफा के विरोध में यहाँ पे अंग्रेजों का विरोध कर रहे थे यहाँ पे मुसलमान, उसका भी सहयोग करने के लिए असहयोग आंदोलन चला। स्वराज की प्राप्ति के लिए कि भाई अब हमको स्वराज करना है, लेकिन इसको क्यों स्थगित करना पड़ा? तो देखिए आज का जो गौरी गोरखपुर जिला है ना, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, तब भी वो गोरखपुर ही जिला था। गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में एक चौरी चौरा जगह है बहुत फेमस, और यहां पर क्या हुआ, यहां पर एक आ, अंग्रेजों के विरोध में उनके अत्याचारों से तंग आकर कुछ पुलिस वालों को वहां के लोकल लोगों ने थाने में बंद करके जला दिया और ये हिंसक मामला हो गया। इसी को ध्यान देते हुए, क्योंकि गांधी ने पहले ही कहा था कि इससे हिंसा नहीं होना है, क्योंकि देखिए ये पता था कि हिंसा होते ही अंग्रेजों के लिए इसको दबाना बड़ा आसान हो जाएगा। तो चौरी चौरा में हुई हिंसा को देखते हुए गांधी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया, क्योंकि वह हिंसा के पुजारी थे और इसीलिए इन्होंने आंदोलन स्थगित किया, ये कारण थे। तो प्रमुख आप बहुत संक्षेप में लिख सकते हैं कि देखिए असहयोग आंदोलन का प्रमुख ये रीजन रहा और इस कारण से असहयोग आंदोलन को खत्म कर दिया गया। ठीक है, ये महत्वपूर्ण बात है, आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। अब इसमें क्या क्या हुआ इसका तो अलग चर्चा हुई है। दांडी मार्च के महत्व को समझाइए। बेसिकली ये क्या था, सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था, सिविल डिसोबीडियंस, सविनय अवज्ञा आंदोलन। अब देखिए अवज्ञा का मतलब क्या होता है, इस शब्द से पकड़ लिया। अवज्ञा मतलब आज्ञा का पालन नहीं करेंगे, आज्ञा को नहीं मानेंगे, यानी जो कानून आपने बनाया उसको तोड़ेंगे। आपका कानून है कि नमक आप नहीं बना सकते, हम नमक बना के कानून को तोड़ेंगे, ये था। इसी से संबंधित दांडी मार्च था। ब्रिटिश भारत के सर्वाधिक घृणित कानूनों में से एक, जिसने नमक के उत्पादन पर विक्रय कर और विक्रय पर राज्य को एकाधिकार दिया था, उसका उल्लंघन किया गया था।
तो नमक का जो कानून बनाने का एक घृणित कानून अंग्रेजों ने बनाया था उसका उल्लंघन किया, क्योंकि इसका नमक बनाने का एकाधिकार जिस जो मोनोपोली थी कि कौन नमक बना सकता है वो केवल अंग्रेजों के पास था। तो इस एकाधिकार के खिलाफ ये किया गया। क्या किया गया? पहली बार राष्ट्रीय आंदोलन में स्त्रियों ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया। एक तो सबसे पहली बात यह है, पहला पॉइंट यह था कि नमक बनाने का जो कानून जिस पर रोक थी उस कानून को तोड़ा गया। लोगों ने कहा नमक बनाएंगे, गांधी जी के साथ लोग गए दांडी मार्च में, नमक बनाया। दूसरा, इसमें पहली बार देखा गया कि वुमेन्स ने बड़ी भागा बड़ी संख्या में भाग लिया। और देखिए नमक, ये गांधी जी की बहुत चालाकी थी कि ऐसी ऐसी चीजें करो जिससे समाज का हर वर्ग जुड़े। जो औरतें थी वो किचन संभाल, उस समय जमाने में क्या है उनका जो उनकी जो रसोई थी, जो किचन था, वो औरतें शुरू से संभाल रही थी। तो नमक उनके दिल के बहुत करीब था, नमक उनके रोजमर्रा के काम में आने वाली चीज थी। और जब नमक पर कर लगता था तो वो लोगों को बहुत परेशान करता था। ऐसे चीज के विरोध में जब गांधी जी ने आंदोलन शुरू किया तो औरतों को मिलेगा कि ये तो हमारे घर की बात है, और औरतें भी उसमें शामिल हो गई। देश के विशाल भाग में सरकारी कानूनों का उल्लंघन किया गया और नमक कानून के अलावा और जो कानून थे, कचहरी जाने का, स्कूल जाने का, दफ्तर में जाने का, सेना में साथ देने का, सारे कानूनों को तोड़ने की बात की गई। लोगों ने कानून तोड़ा शांतिपूर्वक। अंग्रेजों का एहसास हुआ कि अब उनका यहां टिकना बहुत मुश्किल है। तो दांडी मार्च का ये इंपॉर्टेंट महत्व है। और इसी के बाद लॉर्ड इरविन ने गांधी जी को बुलाया बात करने के लिए, जो इरविन गांधी समझौते के नाम से जाना जाता है। ठीक है, महत्वपूर्ण है। आगे देखते हैं, पृथक निर्वाचिका की समस्या क्या थी, इस मुद्दे पर कांग्रेस और दलित वर्गों के बीच क्या मतभेद थे, इस समस्या का क्या समाधान निकाला गया। अब देखिए इसको सेपरेट इलेक्टोरेट बोलते हैं। पृथक निर्वाचन का मतलब यह था कि भीमराव अंबेडकर इसकी ज्यादा मांग कर रहे थे दलित वर्ग, कि एक ऐसे निर्वाचन क्षेत्र भी बनाए जाए जहां केवल दलित वोट डाले, दलितों के लिए वोट डाले। तो ये क्या था, पृथक निर्वाचिका की मांग दलित वर्ग द्वारा उठाई गई, जिसमें वह अपने लिए भी चुनाव क्षेत्रों का आरक्षण चाहते थे। तो चाहते थे कि कुछ ऐसे एरिया हो जहां केवल दलित ही रहे और दलित वोट डाले, ये मामला था। 1931 के दूसरे गोलमेज सम्मेलन में दलित नेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा कि कांग्रेस दलितों का प्रतिनिधित्व नहीं करती। गोलमेज सम्मेलन जो इंग्लैंड में हो रहा था, जहां पर भारत के प्रमुख नेता जा रहे थे, वहां पर भीमराव अंबेडकर ने कहा कि गांधी को आप बुला के और सोच रहे हैं कि दलितों का प्रतिनिधित्व कर देंगे तो ऐसा नहीं है, दलितों का प्रतिनिधित्व मैं करूंगा। तो भीमराव अंबेडकर गए भी थे और वहां उन्होंने अंग्रेजों से मांग की कि भैया देखिए, आपको अगर शासन चलाना है तो पहले पहले दलितों को क्या करिए, अलग से पृथक निर्वाचन क्षेत्र दे दिए। उनके अनुसार पृथक निर्वाचिका के द्वारा ही दलितों की आर्थिक सामाजिक दशा को सुधारा जा सकता था। तो कांग्रेस इसके फेवर में नहीं थे, गांधी जी बिल्कुल फेवर में नहीं थे। भीमराव अंबेडकर की मांग प्रमुख थी, यानी दलितों की मांग थी कि क्या किया जाए, एक सेपरेट इलेक्टोरेट यानी कि अलग निर्वाचिका या अलग निर्वाचन क्षेत्र दिया जाए। गांधी जी ने इसका विरोध किया। उनका मानना था कि हिंदू समाज उच्च और दलित वर्ग में बढ़ जाएगा, और बहुत सही भी दूरदर्शिता थी उस समय के हिसाब से। देखिए उस समय आंदोलन को आगे बढ़ाए रखने के लिए जरूरी था कि एकता हो, सब लोग एक साथ चलें। अंग्रेजों की यह खासियत थी कि वो चाहते थे कि कभी मुसलमान को कुछ अलग देकर उनको मुसलमानों को सेपरेट इलेक्टोरेट देना चाहते थे कि मुसलमान को लगे कि हाँ हाँ मेरा फायदा है, हिंदू कुछ भी करें अलग हो जाएं। दलितों को देने ताकि दलित उच्च वर्ग से कट जाए। वो चाहते नहीं थे कि सब मिलजुल कर रहे हैं।
और गांधी को खतरा था कि अगर ऐसा करेंगे तो उच्च और नीच वर्ग में बढ़ जाएगा, देश की एकता कमजोर होगी। अतः पूना समझौता द्वारा कांग्रेस के भीतर ही दलितों को पृथक निर्वाचन क्षेत्र दिए गए और पृथक निर्वाचिका की समस्या हल हो गई। तो पूना समझौता जो हुआ अंबेडकर और गांधी जी के बीच में, गांधी जी उपवास पर बैठ गए कि अगर ऐसा होगा तो हम भूख हड़ताल करेंगे, जान दे देंगे। तो अंबेडकर जी उनसे मिलने गए और ये दोनों में समझौता हुआ कि ठीक है, कांग्रेस के अंदर ही आरक्षण दे देंगे, यानी कांग्रेस के कुछ ऐसे पद होंगे, कुछ ऐसे चुनाव लड़ने की जगह होंगी जहां कांग्रेस केवल दलित उम्मीदवार देगी और इससे उनकी समस्या हल हो जाएगी। देश में कानून बना के दलित आरक्षण वाली बात या अलग दलित की निर्वाचिका देने की बात मत की जाए, ठीक है, ये इसका समाधान निकाला गया। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि गांधी जी ने किस प्रकार राष्ट्रीय आंदोलन को जन आंदोलन बना दिया, यानी कैसे एक जो ये नेशनल मूवमेंट था वो पूरे लोगों का मूवमेंट हो गया, हर एक वर्ग इसमें शामिल हुआ, इसमें कैसे है? सरल सात्विक जीवन शैली, इसमें कोई दो राय नहीं है। उनको ये लग रहा था भाई कि जब तक आप देखिए, वही यही गांधी जब साउथ अफ्रीका में थे तो उनका वेशभूषा परिवार पर दूसरा एक तरह से था, वो बैरिस्टर की पढ़ाई भी उन्होंने की थी। यहां जब आए तो उनको लगा कि अगर आप यहां के लोगों को जोड़ना चाहते हैं तो आपको उनके जैसा दिखना भी पड़ेगा, उनके जैसा सादा जीवन, सरल जीवन जीना है, और वो जीने लगे। उन्होंने वैसा किया। आज भी देखिए आप नेता क्या होता है, किसी क्षेत्र में जाते हैं नेता तो वहां वैसा वेशभूषा पहन लेते हैं, वैसी बोली बोलने लगते हैं, ऐसा बहुत देखने जाता है। लोगों की भाषा हिंदी का प्रयोग, अब हिंदी का प्रयोग वो इसलिए चाहते थे, थे वो मूलतः गुजराती, लेकिन उनको पता था कि एक हिंदी ऐसी भाषा है जो पूरा कॉमन लैंग्वेज के तौर पर बनकर उभरेगी। और भारत की जो समस्या थी वो यही थी कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति में क्या हुआ, एक कॉमन गोल या कॉमन आदर्श नहीं था। इसको गांधी जी टारगेट करना चाहते थे कि लोगों की भाषा के थ्रू एक दूसरे से जुड़ाव हो, ठीक है। चमत्कारी अफवाहें, मतलब कि आ, कुछ चीजें ऐसी भी थी, आ, कुछ ऐसा वो बोल जाते थे जिसका बहुत दूर तक असर होता था और वो बहुत मेंटेन करती थी चीजों को। सत्य और अहिंसा, ये तो इनके दो मार्ग थे जो वो सत्याग्रह कर रहे थे, उसके दो हथियार वो सत्य और अहिंसा को मानते थे कि ट्रुथ और नॉन वायलेंस, ये सत्याग्रह के दो हथियार हैं। स्वदेशी और बहिष्कार, वो चाहते थे कि यहाँ की चीजें, चरखा जिसका प्रमुख उदाहरण है, ठीक है, वो चाहते थे कि यहाँ के लोग यहाँ की चीजें बनाएं, स्वदेशी चीजें बनाएं और बाहरी चीजों का बहिष्कार करें। इसलिए बहुत ज्यादा असहयोग आंदोलन में कपड़ों को जलाया गया और ये सारी चीजें की गई। चरखा और खादी को लोकप्रिय बनाना, कि चरखा काटिए और खादी वस्त्र बनाइए, उसी खादी वस्त्रों से क्या करिए, अपनी दिनचर्या की जरूरतों को पूरा करिए। स्त्रियों, दलितों और गरीबों का उद्धार, ये बहुत इस पर भूमिका उन्होंने महत्वपूर्ण निभाई। वुमेन्स के लिए, वुमेन का पुनरुद्धार कैसे हो, महिलाओं कैसे बाहर निकल कर आए, दलित और कमजोर, उन्होंने दलितों के लिए हरिजन शब्द का वर्ड दिया, ठीक है, हरिजन शब्द जो है ये उनका दिया हुआ, क्वाइन किया हुआ वर्ड था कि हरि के जन है, और उनको बराबरी दिखाने के लिए, फील कराने के लिए खुद भी नालियां जाकर साफ करते थे, शौचालय साफ करते थे, ताकि लोगों को इस तरह के इंपॉर्टेंट चीजें जो है महसूस हो कि इसमें कोई गलती नहीं है। तो इन सभी कारणों को मिलाकर गांधी जी अपने व्यक्तित्व को बनाते थे और इसीलिए वो क्या होता था, राष्ट्रीय आंदोलन को उन्होंने जन आंदोलन बना दिया। जन आंदोलन बनाने से मतलब यह था कि समाज के हर एक वर्ग को यह फील कराइए कि यह आपका आंदोलन है और उसमें जोड़िए। मास गैदरिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी और इसकी चर्चा हमने बहुत डिटेल में अपने चैप्टर में भी की है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको ध्यान रखनी है। इसमें कुछ और कारण हैं जो बहुत महत्वपूर्ण बन रहे थे गांधी जी के व्यक्तित्व को बनाने में, जन आंदोलन बनाने में। हिंदू मुस्लिम एकता, और इसमें खास करके जो खिलाफत मूवमेंट वाली बात थी ना, जो खिलाफत आंदोलन था, खिलाफत आंदोलन, इसमें जो दो बंधु थे, ठीक है, शौकत अली, अली ब्रदर्स जो थे, उनके साथ इन्होंने बहुत अच्छा ट्यूनिंग बनाया। और इसमें क्या हुआ, एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो सबसे जरूरी चीज थी, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हिंदू मुस्लिम एकता देखी गई थी, उसके बाद अगर कहीं देखी गई तो वो उस असहयोग आंदोलन में देखी गई। यहाँ हिंदू मुस्लिम एकता ज्यादा प्रमुखता से दिखाई दी। छुआछूत का उन्मूलन, जैसा अभी मैंने आपको बताया कि हरिजन शब्द उन्होंने दिया, जो शेड्यूल कास्ट के लोग थे, जो साफ सफाई करने वाले लोग थे, और खुद भी उतर कर नालियां साफ करना, शौचालय साफ करना, ये छुआ अनटचेबिलिटी, ताकि वो जानते थे कि तब तक लोग एक दूसरे के करीब नहीं आएंगे। समाज के प्रत्येक वर्ग को बराबरी के नजरिए से देखना और सभी को राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल करना, ये जो प्रमुख बात थी, इसने राष्ट्रीय आंदोलन को जन आंदोलन बनाया। और उनको पता था कि जब तक मास मूवमेंट नहीं बनेगा तब तक अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना आसान नहीं है, और हिंसा से तो बिल्कुल नहीं है। आप कितने भी बम गोले फेंक दें, जब तक क्या होगा, जब तक एक दबाव नहीं बनेगा शांति प्रियता का या या जिसको आंदोलन का, तब तक इसमें कुछ जौत हासिल होना नहीं था। क्योंकि हम हथियार उठाकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति देख चुके थे, इसमें कहीं दो राय नहीं थी, हम देख चुके थे उसकी नजरें क्या हो। वहां हमने तो उस समय अंग्रेजों को भगा तक दिया, अंग्रेज भागने लगे, उसके बावजूद भी वो रीइंफोर्समेंट लेकर आया और उन्होंने जीत लिया। तो इसलिए हिंसा, और वो भी आधी अधूरी, ये तो कहीं से भी इस समय वांछनीय नहीं थी, और मतलब कहने का यह है कि वो पर्याप्त नहीं थी। तो जन आंदोलन बनाना इसको बहुत जरूरी था। ये इंपॉर्टेंट है, चीजों को आपको देखना है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ऐसे स्रोतों की व्याख्या कीजिए जिनसे Mahatma Gandhi के राजनीतिक जीवन तथा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन इतिहास को पुनः सूत्रबद्ध कर सकते हैं। यानी आपको कुछ ऐसे सोर्सेस बताने हैं जिन सोर्सेस से आप क्या कर सकते हैं, Mahatma Gandhi के बारे में कुछ चीजें जान सकते हैं, या अगर फिर से इसका थोड़ा हिस्ट्री लिखने की जरूरत पड़े तो वहां से आपको कुछ चीजें मिल जाए। तो एक तो आता है आत्मकथाएं और जीवनी, तो उसमें जैसे एक बहुत महत्वपूर्ण किताब का नाम आता है सत्य के साथ मेरे प्रयोग। सत्य के साथ मेरे प्रयोग, इसको कहते हैं कि my experiment with truth, my experiment with truth, ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात आती है। समकालीन समाचार पत्र, बहुत सारे उस समय समाचार पत्र छप रहे थे, जिस ये इंपॉर्टेंट, ये किताब है इंपॉर्टेंट जो गांधी जी ने खुद लिखी है ना, तो उनकी आत्मकथाएं जो है, जीवनी है, उसमें आता है। समकालीन समाचार पत्र, बहुत सारे समाचार पत्र जो उस समय चल रहे थे, जो उस समय छप रहे थे, ठीक है ना, ये इंडियन एक्सप्रेस, ट्रिब्यून जैसे, तो ये समाचार पत्रों से भी पता लगता है कि किस तरह की उनकी पर्सनालिटी थी या क्या उनसे रिलेटेड है। सार्वजनिक स्वर यानी कई सारे नेता, कई सारे लोग, किंवदंती जिसको कहते हैं, उनके माध्यम से भी पता चलता है कि उस समय गांधी जी की जीवनी या गांधी जी के, आ, आ, के हिसाब से क्या चीजें चल रही थी और उनके जीवन कैसे चल रहा था, आंदोलन में क्या भूमिका रही। निजी लेखन वो खुद भी लिखते थे, जैसे एक यंग इंडिया एक पत्रिका छपती थी, ठीक है, हरिजन, इस तरह की पत्रिकाओं में इनकी बहुत सारे लेख लिखे हुए आते थे जो खुद लिखते थे और उससे पता लगता था कि वो क्या सोच रहे हैं या Mahatma Gandhi के राजनीतिक जीवन क्या है, किस तरह की चीजें हैं। पुलिसकर्मियों तथा अन्य अधिकारियों द्वारा लिखे गए पत्र, ये बहुत सारी चीजें हैं। बहुत ऐसे पुलिसकर्मी, अधिकारी, वायसराय तक लोगों ने बहुत चिट्ठियां और लेख लिखे हैं जिसमें Mahatma Gandhi के महत्व के बारे में या उनके राजनीतिक सोच के बारे में, उनका इंपॉर्टेंस के बारे में बताया गया है। जैसे एक उदाहरण मिलता है कि जो चंपारण का आंदोलन हुआ था उसमें वहां के कलेक्टर और अधिकारी ने लिखा कि हम Mahatma Gandhi को घेरने गए थे, पर कुछ दिनों बाद हमें पता चला, कुछ देर बाद कि हम खुद ही घिर गए हैं। तो इस तरह का व्यक्तित्व उनका था, इस तरह का इंपॉर्टेंस था। तो इन सभी चीजों के माध्यमों से ये कुछ ऐसे सोर्सेज हैं जिन सोर्सेज के माध्यम से आप क्या करते हैं, राजनीतिक जीवन और राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास को फिर से सूत्रबद्ध कर सकते हैं या उससे पता कर सकते हैं। तो बेसिकली ये सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री की बात यहाँ पे की जा रही है। अगला है कि निम्नलिखित अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़िए। अब थोड़ा सा ये बड़ा है, ये एनसीईआरटी में मेंशन है, एक ये पैराग्राफ है और ये पैराग्राफ के बाद आपके पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो एक ही अनुच्छेद दिया है कि नमक सत्याग्रह क्यों, थोड़ा सा पढ़ते हैं मेरे साथ, इसको थोड़ा सा आप रिवाइज करिए। तो नमक विरोध का प्रतीक क्यों था, इसके बारे में Mahatma Gandhi ने लिखा है कि प्रतिदिन प्राप्त होने वाली सूचनाओं से पता चलता है कि कैसे अन्यायपूर्ण तरीके से नमक कर को तैयार किया गया है बिना कर, ठीक है, हाँ, अदा किए गए नमक के प्रयोग को रोकने के लिए सरकार उस नमक को जिससे वह लाभ प्राप्त पर नहीं बेच पाती नष्ट कर देती है। ये एक बात चल रही थी कि भाई चौदह गुना तक टैक्स लगता था नमक पर, और नहीं तो नमक नहीं बिक पाता था तो उसको बेकार करके नष्ट कर दिया जाता था। अतः यह राष्ट्र की अत्यधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता पर कर लगाई जाती है। यह जनता को इसके उत्पादन से रोकती है और प्रकृति ने जिसे बिना किसी श्रम के उत्पादित किया उसे नष्ट कर देती है। यानी जिस संसाधन पर यहां के लोगों का अधिकार होना चाहिए उसको भी नष्ट कर रही है, उसको भी बर्बाद कर रही है अंग्रेजी हुकूमत। अतः किसी भी वजह से किसी चीज को स्वयं उपयोग करने देने तथा ऐसे में उस चीज को नष्ट कर देने की इस अन्यायपूर्ण नीति को किसी भी विशेषण द्वारा नहीं किया जा सकता। मैंने उनको ये बताया था कि एक तो आप किसी चीज को इस्तेमाल नहीं करने दे रहे हैं किसी को, और अगर नहीं बिक रही है तो आप उसको नष्ट भी कर रहे हैं, तो इसका तो कोई भी आप तर्क नहीं दे सकते। विभिन्न स्रोतों से स्रोतों से मैं भारत के सभी भागों में इस राष्ट्र संपत्ति को बेलगाम ढंग से नष्ट किए जाने की कहानियां सुन रहा हूं। टनों न सही पर कई मन नमक कोंकण तट पर नष्ट किया गया है। कोंकण तट जो गोवा के आसपास का इलाका है नीचे, उससे वहां पर बहुत सारा नमक नष्ट कर दिया जाता था। दांडी से भी इस तरह की बातें पता चली हैं, जहां कहीं भी ऐसे क्षेत्रों के आसपास रहने वाले लोगों द्वारा अपनी व्यक्तिगत प्रयोग होती प्राकृतिक नमक उठा ले जाने की संभावना दिखती है, वहां तुरंत अधिकारी नियुक्त कर दिए जाते हैं, जिनका एकमात्र कार्य विनाश करना होता है। ऐसा होता था उस जमाने में कि नमक बनाया गया, नमक पर खूब टैक्स लगाया गया, अगर नमक लोगों ने नहीं खरीदा तो उसको नष्ट कर देते थे, पर लोगों को देते नहीं थे, और जहां लोग उठा के ले जा सकते हैं वहां अधिकारी लगा देते थे जो उसको नष्ट करते थे। इस प्रकार बहुमूल्य राष्ट्रीय संपदा को राष्ट्रीय खर्च से ही नष्ट किया जा रहा है और लोगों के मुख से नमक छीन लिया जाता है। नमक एकाधिकार एक तरह से चौतरफा अभिपाप है। तो इस तरह की बात, नमक एकाधिकार मतलब क्या था? सॉल्ट मोनोपोली, ठीक है।
तो ये जो अनुच्छेद, ये जो आप पैराग्राफ देख रहे हैं, ये बेसिकली क्या बता रहा है? ये बेसिकली ये बता रहा है कि कैसे उस समय गांधी की सोच नमक को लेकर थी कि नमक बनाया जाता था अंग्रेजों के द्वारा, पहले उस पर टैक्स लगाया जाता था। तो नमक बनाने की जो लोगों की आ, लोगों का अधिकार था उसको पहले छीन लिया, फिर उस पर टैक्स लगाने लगे। जो नहीं बिकता था उस नमक को कोई ले नहीं सकता था, उसको अधिकारी बर्बाद कर देते थे। तो गांधी कह रहे हैं कि एक तो पहले आप नमक बना रहे हैं सरकारी खर्चे से, फिर सरकारी खर्चे से उसको बर्बाद करवा रहे हैं और लोगों को मिल नहीं रहा है, तो ये पाप हो रहा है। ये अनुच्छेद था, ये वो पैराग्राफ था। यह लोगों को बहुमूल्य सुलभ ग्राम उद्योग से वंचित करता है। लोग क्या कर रहे थे, ग्राम में उद्योग बना देते, नमक बना बना के लोग अपना उद्योग चलाते, उससे भी आप नहीं करने दे रहे हैं। प्रकृति द्वारा बहुतायत में उत्पादित संपदा का यह अतिशय विनाश करता है। इस विनाश का मतलब ही है और अधिक राष्ट्रीय खर्च। तो कहते हैं कि अगर आप इसका विनाश करेंगे तो और राष्ट्रीय खर्च बढ़ेगा। चौथा और इस मूर्खता का चरम उत्कर्ष भूखे लोगों से हजार प्रतिशत से अधिक की उगाई है। मतलब जो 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 लोग भूखे हैं उनको नमक के लिए आप एक हजार परसेंट से ज्यादा टैक्स ले रहे हैं, चौदह गुना समझ लीजिए आप। सामान्य जन की उदासीनता की वजह से ही लंबे समय से यह कर अस्तित्व में बना है। आज जनता पर्याप्त रूप से जाग चुकी है चुकी है इस कर को समाप्त करना होगा। कितनी जल्दी इसे खत्म कर दिया जाएगा यह लोगों की क्षमता पर निर्भर करता है। बेसिकली गांधी जी लोगों को उकसा रहे हैं, लोगों को बताना चाह रहे हैं कि उसी के बाद दांडी यात्रा हुई, शॉर्ट दांडी जगह पे ही खबर आ रही तो दांडी से यात्रा हुई और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ। तो लोगों ने गांधी जी ने किया कि लोग जितनी जल्दी जागरूक हो जाएंगे, जितनी जल्दी लोग इसमें शामिल होंगे, उतनी जल्दी इस तरह के अन्यायपूर्ण करों को समाप्त कर दिया जाएगा। अब प्रश्न पंद्रह का पहला भाग क्या है, नमक विरोध का प्रतीक क्यों था? अब मैंने पहले ही आपको बताया था कि विरोध का प्रतीक इसलिए बन पाया क्योंकि हर घर की यह जरूरत थी, हर घर में इस्तेमाल होने वाली बहुत ही कॉमन चीज थी, तो होना ही था। प्रत्येक भारतीय घर में नमक का प्रयोग अनिवार्य था, लेकिन इसके बावजूद भारतीयों को घरेलू प्रयोग के लिए नमक बनाने से रोका गया और उन्हें दुकानों से ऊंचे दामों पर खरीदने के लिए बाध्य किया गया, इसलिए विरोध का प्रतीक बन गया। भाई पहले हर घर में लोग नमक ले आते थे, नमक का यूज कर रहे थे। अब बाद में पहले उनको बनाने से रोका गया और फिर बोला गया कि दुकानों से आप ज्यादा टैक्स देके खरीदिए। तो इस स्थिति में तो भाई समस्या, विरोध होना ही था, ये इसका कारण था। औपनिवेशिक सरकार के द्वारा नमक को क्यों नष्ट किया जाता था? औपनिवेशिक यानी कॉलोनियल गवर्नमेंट की बात हो रही है, ठीक है, इसको अंग्रेजी में कहते हैं कॉलोनियल गवर्नमेंट। तो इसके द्वारा नमक को नष्ट क्यों किया गया? तो अन्यायपूर्ण तरीके से नमक कानून को तैयार किया जाता था और बिना कर, जो कभी मान लो अगर ज्यादा कर हो गया और अगर ये नमक प्रयोग को रोकने के लिए सरकार उस नमक को जिससे वह लाभ पर नहीं बेच पाती थी नष्ट कर देती थी। होता क्या था कि नमक बनाती थी सरकार, नमक पर बहुत ज्यादा टैक्स लगाती थी। अब वो महंगा होने के कारण या किसी कारण से अगर नहीं बिकता था तो वो क्या करती थी, उसको बर्बाद कर देती थी, उसको नष्ट कर देती थी। इसलिए औपनिवेशिक सरकार को नष्ट कर देती थी कि गरीब फ्री में उसको न ले सके। महत्वपूर्ण है।
अगला प्रश्न देखिए कि Mahatma Gandhi नमक कर को अन्य करों की तुलना में अधिक दमनात्मक मानते थे। क्यों दमनात्मक मानते थे? तो एक तो कारण यहां स्पष्ट बताया गया है कि नमक जो है वो कानून के तहत तैयार किया जाता था चौदह चौदह गुना टैक्स लगाकर, और उससे होता था कि सरकार जिस नमक को बनाती थी अगर लाभ पर नहीं बेच पाती थी तो उसको नष्ट कर देती थी। तो एक तो दमनात्मक इसलिए था। प्राकृतिक नमक मिलने वाले क्षेत्र के आसपास व्यक्तिगत प्रयोग के लिए प्राकृतिक नमक उठा ले जाने की अगर कहीं संभावना दिखती थी, यानी अगर कहीं ऐसा लगता था कि लोग नेचुरली नमक बन रहा है वहां से उठा ले जाएंगे, तो उस नमक को वो क्या करते थे, बर्बाद करवा देते थे अधिकारी कि देखो ये तो इजीली लोगों को मिल जाएगा, कहीं अगर यहीं से लोग नमक ले गए तो खरीदेंगे नहीं, हमसे टैक्स नहीं देंगे। तो अब ये विनाश होता था जो राष्ट्रीय संपदा का क्या था, राष्ट्रीय खर्च द्वारा ही नष्ट किया जा रहा था। तो इसलिए जो नमक का कर था ये सभी करों से ज्यादा क्या था, एक तरह से दमनात्मक था, है ना, यानी ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण था, ज्यादा एक्सप्लॉइट करने वाला था, क्योंकि एक तो इजीली लोगों को मिल जाना चाहिए था वो नहीं मिल रहा था, दूसरा जो ले आ सकते थे कहीं से वहां अधिकारी लगा के नष्ट करवाया जा रहा था, और जो अधिकारी लगा के नष्ट करवाया जाता होगा उसमें भी खर्चा लगता होगा। तो नमक जो एक अपने आप में राष्ट्रीय संपदा थी उसको खराब और नष्ट करने के लिए राष्ट्रीय संपदा खर्च की जा रही थी। तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था। देश के आप इकोनॉमिक जो कंडीशन थी या आर्थिक इसमें जो शोषण था वो बहुत ज्यादा दिखाई पड़ रहा था। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जमींदार समय पर ऋण चुकाने से क्यों चूक जाते थे? तो बहुत महत्वपूर्ण इसके रीजंस थे। एक, राजस्व की रकम अत्यधिक थी। मैंने आपको पहले भी बताया था जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चल रही थी कि दो, दो तीन समस्याएं थी जो परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है, जिसको कहते थे क्या, स्थायी बंदोबस्त। इसके अलावा एक चल रही थी रैयतवाड़ी प्रणाली, अंग्रेजी हिंदी दोनों में रैयतवाड़ी सिस्टम कहते थे इसको, रैयतवाड़ी सिस्टम। और तीसरा था महलवारी, ठीक। अब जो जमींदार होते थे ये स्थायी बंदोबस्त का हिस्सा होते थे। इसमें क्या होता था, ये बंगाल के आसपास में लागू किया गया था। इसमें यह बोला गया कि भाई आप जो है, एक जमींदारों को बोला जाता था कि आप हमको एक पर्टिकुलर अमाउंट का टैक्स वसूल के दे दीजिए, बाकी जो भी आप जितना वसूलना चाहें आप फ्री है। तो जमींदार एक्सप्लॉइट करते थे और ज्यादा टैक्स वसूलते थे। रैयतवारी जो दक्षिण भारत के आसपास था, जब किसानों से डायरेक्ट वसूलती थी अंग्रेज, और महलवारी कुछ गांवों का समूह बना के टैक्स वसूला जाता था। लेकिन हर जगह राजस्व की जो रकम थी, जो टैक्स रेट जिसको कहते हैं, टैक्स रेट बहुत ज्यादा होता था, इसलिए कई बार वो ऋण नहीं चुका पाते थे। 1970 में राजस्व की रकम में वृद्धि होने से इसका खराब प्रभाव कृषि के उत्पादन पर पड़ा। किसान समय पर कर नहीं दे सके, अतः जमींदार भी राजस्व नहीं चुका पाते थे। भाई जब ज्यादा टैक्स आप वसूलेंगे तो लोगों के पास फिर पूंजी नहीं बच जाएगी कि वो खेतों में लगा सकें, फिर उससे उत्पादन कम होगा। जब उत्पादन कम होगा तो किसान कर कम भरेंगे, तो जो ये राजस्व चुकाना था ये भी जमींदार नहीं चुका पा रहे थे। उत्पादन हमेशा समान रूप से नहीं होता था, इसलिए भू राजस्व एक समान नहीं था, परंतु भू राजस्व नियमित रूप से देना पड़ता था। ये बात हमको पता है कि भाई उत्पादन तो कर ही नहीं पा रहे थे। अच्छा, हो क्या रहा था कि अगर टैक्स नहीं भर पा रहे थे किसान तो धीरे धीरे कर्जे के कारण उनकी जमीन भी चली जा रही थी। तो जो लैंड होल्डिंग्स थी, जो जमीन था उसकी वो भी कम होती जा रही थी और प्रोडक्टिविटी कम हो रही थी, क्योंकि किसानों के पास पैसा ही नहीं था कि उसमें लगा सकते। जो थोड़ा बहुत बचता था वो अपने खाने के लिए भी चाहिए होता था, टैक्स भी भरना पड़ता था, तो प्रोडक्टिविटी कम होती थी, टैक्स कम होता था। लेकिन किसी भी स्थिति में टैक्स तो, राजस्व तो देना ही पड़ता था। ये एक तरह का दमनात्मक या शोषण आप कह सकते हैं किसानों के साथ हो रहा था। तो अब अगर किसान नहीं टैक्स दे पाते थे, नहीं प्रोडक्शन होता था, तो जमींदार भी समय पर ऋण नहीं चुका पाते थे। ये भी एक कंडीशन देखी जा रही थी। और जमींदारों से कहा गया कि अगर आप नहीं चुकाएंगे तो जमींदारी छीन के दूसरे को दे देंगे। तो बहुत एक्सप्लॉइटेशन मामला था। उन पुराने परिवारों का उल्लेख कीजिए जो राजस्व नहीं चुका पाते। तो कुछ कुछ नामी गिरामी परिवार थे या जमींदार थे, तो कुछ बाकीदार पुराने परिवार कौन से थे? नादिया, राजशाही, बिशनपुर, ये ऐसे कुछ थे जो बंगाल जिले से रिलेटेड थे और ये टैक्स नहीं चुका पाते थे। ये ये जमींदार या ये लोग जो है वो ऋण नहीं चुका पा रहे थे, जिसके कारण उनको अंजाम भुगतने पड़ते थे। तो ये भी कुछ छोटे मोटे इंपॉर्टेंट प्रश्न है जिसको आपको ध्यान रखना है। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पांचवी रिपोर्ट क्या थी, फिफ्थ रिपोर्ट जिसको कहते हैं। तो पांचवी रिपोर्ट 1813 में, ध्यान रखिए 1813 में क्या आया था एक बार, चार्टर एक्ट, ठीक है, जहां एक लाख रुपए शिक्षा के लिए दिए गए थे। 1813 में ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन में तथा क्रियाकलापों के बारे में तैयार किया गया था। तो भारत में India British East India company किस तरह का शासन चला रही है, क्या उसकी पद्धति चल रही है, इससे संबंधित एक रिपोर्ट बनाकर ब्रिटिश के पार्लियामेंट में प्रस्तुत की गई थी। यह रिपोर्ट 1002 पन्नों में थी, जिसमें 800 से अधिक पृष्ठों में जमींदारों और रैयतों, रैयत क्या थे, एक तरह से किसान कह सकते हैं, रैयतवारी सिस्टम में क्या था, सीधे किसानों से टैक्स हो जाता। तो जमींदार और रैयतों की अर्जियां, भिन्न भिन्न जिलों के कलेक्टरों की रिपोर्ट, राजस्व विवरण से संबंधित सांख्यिकीय तालिकाएं और अधिकारियों द्वारा बंगाल और मद्रास के राजस्व तथा न्यायिक प्रशासन पर लिखित टिप्पणियां शामिल की गई थी। सारी चीजें, कैसा एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा है, यानी किसान क्या बोल रहे हैं, जमींदार क्या बोल रहे हैं, न्यायपालिका जो जज है उनका क्या स्थिति है, जो हर जिले के कलेक्टर है उन्होंने क्या रिपोर्ट दी है, सारी चीजें। और जो इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स था, जो मतलब सांख्यिकी थी कि कहां कितना परसेंट जीडीपी है, प्रोडक्शन है, टैक्स है, सारी चीजों से मिला जुला एक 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 फर्रा था जो 1813 के ब्रिटिश संसद में पांचवी रिपोर्ट में प्रेस की गई थी। ठीक है, चलिए, ये एक महत्वपूर्ण जानकारी थी जो आपको देनी थी magnet brains dot com के माध्यम से। तो ये इस चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट हमने NCERT Solutions किए जो इस चैप्टर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो इस चैप्टर में आगे काम आएंगे। और एक बात आपको ध्यान रखना है कि complete complete one time revision के बाद ये जो आप कह सकते हैं कि जो NCERT Solutions हैं और जो एमसीक्यूज हैं, ये आपके एग्जामिनेशन के लिए बेहद जरूरी है, जिसको आपको बार बार रिवाइज करते रहना है। अब स्टूडेंट्स एक बात ध्यान रखना है कि Magnet Brains Hindi जो है ये इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। यहां पर आप क्या कर सकते हैं, Brains Hindi dot com पर आके, या मैं sorry W W W dot Magnet Brains dot com पर आके आप यहां पर CBSE oblique state board Hindi medium select कर सकते हैं। यहां पर फिर आप मेरे साथ राजनीति विज्ञान या इतिहास का कोई भी सेलेक्ट करके पॉइंट आप उसमें अपने चैप्टर को सेलेक्ट कर सकते हैं। और आप चैप्टर को सेलेक्ट करने के बाद यहां पर एनसीईआरटी का पूरा पाठ्यक्रम, सारे सब्जेक्ट का पूरा विवरण, सभी चैप्टर्स का एक एक करके समरी, वन शॉट वीडियोस और एमसीक्यूज, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारी चीजें आप मेरे साथ class 12 के इतिहास में पढ़ सकते हैं। ठीक है, और राजनीति विज्ञान तो आप पढ़ ही रहे हैं, तो ये एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है जो आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है। तो Magnet Brains Hindi जो है ऐसा प्लेटफॉर्म है स्टूडेंट जो कक्षा 6 से 12 तक की बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए सभी सब्जेक्ट्स के लिए कराया है। आपको सिर्फ इतना करना है कि ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है ताकि इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस हम लगातार आपके लिए लेकर आते रहें और आपकी पढ़ाई निःशुल्क तरीके से अच्छे से आगे बढ़ती रहे। ठीक है, तो अब मिलेंगे अगले Video में कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के साथ। इसके एमसीक्यूज भी देखेंगे और भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखेंगे, चैप्टर देखेंगे। तो बने रहिए Magnet Brains Hindi के साथ और खूब रिवीजन करते रहिए, खूब पढ़ाई करते रहिए। किसी भी डाउट के लिए जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। तो तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, good bye.